जय माता दी। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं rekha, आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं कि navratri के दूसरे दिन माता रानी के किस स्वरूप की पूजा होती है, माता रानी के किस मंत्र का जाप करना चाहिए, कौन सा भोग उन्हें अर्पित करना चाहिए, कौन सा फूल उन्हें चढ़ाना चाहिए, किस रंग के वस्त्र पहनने चाहिए और माता रानी के व्रत की कथा भी मैं आपको सुनाऊंगी। अगर आपको मेरा यह वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें। बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि पूजा पाठ, व्रत, त्योहार की सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप देख पाएँ सबसे पहले। navratri के 9 दिनों में माता रानी के अलग-अलग स्वरूपों की पूजा करने का ही नियम बताया गया है और दूसरे दिन माता रानी के ब्रह्मचारिणी स्वरूप की पूजा की जाती है। इन्हीं की व्रत कथा सुनने का नियम बताया गया है। दूसरे दिन सुनी जाने वाली माँ ब्रह्मचारिणी की व्रत कथा। जब माँ ब्रह्मचारिणी देवी ने हिमालय के घर जन्म लिया था तब नारद जी ने उन्हें उपदेश दिया था और उसके बाद से ही वो शिव जी को पति रूप में प्राप्त करना चाहती थी, जिसके लिए उन्होंने घोर तपस्या की थी। इसी कठिन तपस्या के कारण उन्हें तपस्याचारिणी अर्थात ब्रह्मचारिणी के नाम से जाना जाता है। देवी ने 3000 वर्षों तक टूटे हुए बेलपत्र खाए थे। वे हर दुख सहकर भी शंकर जी की आराधना करती रहीं। इसके बाद तो उन्होंने बेलपत्र खाना भी छोड़ दिया। फिर कई हजार वर्षों तक उन्होंने निर्जल व निराहार रहकर तपस्या की। जब उन्होंने पत्तों को खाना छोड़ा तो उनका नाम अपर्णा पड़ा। कठिन तपस्या के कारण देवी का शरीर एकदम क्षीण हो गया। देवता, ऋषि, सिद्धगण, मुनि सभी ने ब्रह्मचारिणी की तपस्या को अभूतपूर्व पुण्य कृत्य बतलाकर सराहना की। उन्होंने कहा कि हे देवी, आपकी तपस्या जरूर सफल होगी। माँ ब्रह्मचारिणी देवी की कृपा से सर्व सिद्धि प्राप्त होती है। माँ की आराधना करने वाले व्यक्ति का कठिन संघर्षों के समय में भी मन विचलित नहीं होता। बोली माता रानी ब्रह्मचारिणी की जय। navratri के दूसरे दिन माता ब्रह्मचारिणी का मंत्र। या देवी सर्वभूतेषु brahmacharini रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इस मंत्र का आप चाहें तो एक माला, 5 माला, 7 माला या फिर 11 माला, यानी कि एक माला में 108 बार मंत्र का जाप किया जाता है। तो आप इस मंत्र का जाप करें। आप इस मंत्र का जाप रुद्राक्ष की माला से या फिर रक्त चंदन की माला से या स्फटिक की माला से भी आप जाप कर सकते हैं। maa Brahmacharini को जब भी आप भोग लगाएं तो पिस्ते का, दूध, दही, घी, शहद, शक्कर का, पताशे, मिश्री या फिर पंचमेवा का भोग आप लगा सकते हैं। navratri के दूसरे दिन maa Brahmacharini की पूजा करने का ही नियम बताया गया है। माता के इस अवतार का अर्थ तप का आचरण करने वाली देवी माना गया है। इनके दाहिने हाथ में जप की माला और बाएं हाथ में कमंडल है। शास्त्रों के अनुसार maa Brahmacharini ने उनके पूर्व जन्म में हिमालय के घर पुत्री रूप में जन्म लिया था और भगवान शंकर को पति रूप में प्राप्त करने के लिए इन्होंने घोर तपस्या की थी। इसी कारण से इनका नाम ब्रह्मचारिणी रखा गया। ऐसी मान्यता है कि इनकी पूजा करने से हमेशा उज्ज्वलता और ऐश्वर्यता को प्राप्त करते हैं।
navratri के व्रत रखने वालों को एक नियम अवश्य ही अपनाना चाहिए। navratri के नौ दिनों तक दो लौंग जिनके ऊपर फूल बना हो, दो लौंग एक बताशे में लगाकर उन्हें घी में डबोकर आपको कपूर के ऊपर या गौ माता के उपले के ऊपर आपको आँच करके उनको भोग देना चाहिए। अग्नि के माध्यम से ही हम किसी भी देवी देवता को भोग है वो अर्पित कर सकते हैं, उनको प्राप्त करा सकते हैं। तो इस तरह से आपको दो लौंग एक बताशे में घी में मिलाकर ही आपको अर्पित करनी है। और नौ दिनों तक माता रानी को गुड़हल का लाल फूल या कमल का फूल, गुलाब का फूल जो भी आपको मिल जाए वो आपको उन्हें अवश्य ही अर्पित करना चाहिए। माँ Durga को लाल रंग के फूल, लाल रंग के वस्त्र अत्यधिक प्रिय हैं। आप कोशिश करें कि उनकी पूजा में इन चीज़ों का प्रयोग आप अवश्य करें। आशा करती हूँ यह वीडियो आप सभी के लिए उपयोगी होगा। मिलती हूँ एक इसी तरह की महत्वपूर्ण वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय माता दी।